Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. हमारा अगला चैप्टर फिजिक्स का, चैप्टर नंबर सिक्स, फिजिक्स का एक थोड़ा सा डिफिकल्ट चैप्टर इसे कहा जा सकता है बेटा। इसमें अंडरस्टैंडिंग थोड़ी ज़्यादा लेवल की इम्प्लीमेंट होती है और इस चैप्टर का नाम है system of particle and rotational motion. ठीक है, तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे? हम इसमें एक बल्क बॉडी को पढ़ेंगे या एक रिजिड बॉडी को पढ़ेंगे। ठीक है ना। रिजिड बॉडी क्या होती है बेटा? आपने देखा होगा कोई पत्थर, अगर आप किसी पत्थर पे कोई फोर्स लगाते हैं और वो अपनी पोजीशन को नहीं बदलता है, मतलब कि वो नॉट डिफॉर्म, वो डिफॉर्म नहीं होता है। ठीक है बेटा, तो ऐसी बॉडी को हम क्या बोलते हैं बेटा?
हाँ सर।
रिजिड बॉडी। क्या बोलते हैं बेटा ऐसी बॉडी को हम? Rigid body. ओके, तो अभी तक हम क्या करते थे? अभी तक हम एक, जैसे कार होती थी तो हम ये मानते थे कि उसे हम पॉइंट ऑब्जेक्ट मान लेते थे और कार का पूरा का पूरा मास किसी एक, इस पूरे कार को हम एक पॉइंट मान के इसकी एनालिसिस करते थे। बोलो श्योर, करते थे कि नहीं करते थे?
हाँ सर।
बट अब हम जो है एक बॉडी की एनालिसिस किसी पॉइंट के रूप में नहीं करेंगे, हम उस पूरी बॉडी को एज अ बल्क, क्या शब्द मैं इस्तेमाल कर रहा हूं यहाँ पे? एज अ बल्क, मतलब कि कंप्लीट बॉडी के बिहेवियर को हम पढ़ेंगे। ओके, और ये बॉडी जो रहेगी डिफॉर्मिंग फोर्स लगाए जाने पर ये डिफॉर्म नहीं होगी, इसलिए इस बॉडी का नाम रहेगा रिजिड बॉडी। क्या नाम रहेगा बेटा श्योर इसका? रिजिड बॉडी। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले देखिए कि रिजिड बॉडी में जो टर्म आता है that is called centre of mass. तो रिजिड बॉडी के हम सेंटर ऑफ मास को हम पढ़ना चाहते हैं यहाँ पे कि रिजिड बॉडी का सेंटर ऑफ मास क्या होता है। देखिए बेटा, यदि हमारे पास कोई रिजिड बॉडी है इस तरीके से, ये हमारे पास कोई रिजिड बॉडी है, ठीक है ना, और इसका मास बिखरा हुआ है, यहाँ पर m1 है, यहाँ पर m2 है, यहाँ पर m3 है, m4 है, ऐसे n पार्टिकल हैं, तो इसका मास बिखरा हुआ है। क्लियर है बेटा?
हाँ सर।
तो एक कोई पॉइंट होगा जिस पर इसका टोटल मास आप सेंट्रलाइज मान सकते हो। ये मत समझिएगा कि ये पॉइंट एकदम बीच में हो सकता है, हो सकता है कि ये पॉइंट बीच में हो, हो सकता है कि ये टोटल मास यहाँ पे लाई करे और हो सकता है कि टोटल मास ये यहाँ पे लाई करे। एक्चुअली सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होता है? सेंटर ऑफ मास उस जगह पे होता है जहाँ पर मास डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा होता है, जिस तरफ मास डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है, वहाँ पे सेंटर ऑफ मास लाई किया करता है।
हाँ सर। ज़्यादा। हाँ सर।
आप अपनी पेन को उठाइए, अपने पेन को अपने दोनों हाथों के बीच में, खड़े हाथों के बीच में, दो अंगूठे के बीच में रखिए और आप दोनों तरफ से अपने अंगूठे को खिसकाना, अपने अंगूठे को पेन की तरफ, सेंटर की तरफ लाना शुरू करिए। आप देखेंगे एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे आपके पेन बीचों बीच में आ जाएगा, वहाँ पे उसका सेंटर ऑफ मास लाई करेगा, ठीक है। यदि ये नहीं कर सकते हैं तो आप एक काम कीजिए, आप एक पेन लीजिए, आपका पेन है या कोई भी स्केल है, ठीक है ना, ये सपोज मैं ये पेन ले लेता हूँ और आप अपनी एक फिंगर से इस पेन को पकड़ने का प्रयास करिए, कोशिश करिए कि एक पॉइंट पर आप इस पेन को लिफ्ट करा लें, तो आप देखेंगे कि कहीं बीचों बीच, बीचों बीच में तो नहीं मिलेगा, है ना, क्योंकि इस तरफ का मास पेन का कम रहता है और इस तरफ का मास पेन का ज़्यादा रहता है, तो आपका सेंटर ऑफ मास पीछे की तरफ थोड़ा मिलेगा, यहाँ कहीं पर मिलेगा, क्योंकि इस तरफ का मास कम रहेगा और इस तरफ का मास ज़्यादा रहेगा, तो आपका सेंटर कहीं यहीं पर मिलेगा।
यस सर। हाँ सर। हाँ
और जैसे ही आप अपने पेन को आप यदि कैप चढ़ा देंगे, जैसे ही आप अपने पेन को आपने यदि कैप चढ़ा दिया, तो आपका सेंटर ऑफ मास खिसक करके थोड़ा आगे आ जाएगा, क्योंकि आपकी बॉडी इस तरफ से हैवी हो जाएगी। तो कहने का मतलब यह है कि इस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर आप पूरे बॉडी का मास को कंसंट्रेटेड मान सकते हो, जैसे कि कंप्लीट मास कैपिटल एम, तो उसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ मास।
हाँ सर।
क्लियर है बेटा?
Yes sir.
हम्म। आपने देखा होगा कि आपके स्कूल में कुछ बच्चे या क्लास के कुछ बच्चे अपने हाथ की उंगलियों में बड़े तरीके से अपना जो राइटिंग पैड होता है उसको रोटेट करते हैं, बढ़िया तरीके से, बड़े मस्त तरीके से, और वो अपनी उंगलियों में या इंडेक्स फिंगर में या किसी भी फिंगर में इसको रख के कॉपी को मस्त रोल तरीके से कर सकते हैं।
हाँ सर।
कर सकते हैं ना बेटा, करते हैं ना?
सर।
तो वो जिस पॉइंट पर बेटा लिफ्ट करते हैं अपनी बुक को या कॉपी को, that point is actually centre of mass.
तो वो जो पॉइंट होता है वो सेंटर ऑफ मास होता है।
Yes.
तो सेंटर ऑफ मास क्या होता है?
Mass.
किसी बॉडी का वो पॉइंट जिस पर हम उसका पूरा का पूरा मास कंसंट्रेट मान सकते हैं। We can assume that whole mass of the body concentrated at that point is called centre of mass. ठीक है बेटा?
हाँ सर।
हाँ, तो यदि कोई बॉडी है, इसका मास है m1, इसका मास है m2, इसका मास है m3, इसका मास है m4, m5, तो आप क्या लिखते हैं बेटा? Complete mass m equals to m1 plus m2 plus m3 plus m4 plus dot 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 dot, इस तरीके से, ठीक है ना।
Plus four plus M five.
तो ये टोटल मास बॉडी का हो जाएगा और यही टोटल मास जो है किसी पॉइंट पर बैठा होगा। आप ये मान सकते हैं कि उस पॉइंट से बॉडी को आप उठा सकते हैं, मतलब उसका पूरा मास वहीं पर कंसंट्रेट करेगा। That mass is called centre of mass. अब इस सेंटर ऑफ मास की हमको ज्योमेट्रिकली कैलकुलेशन करनी है। मैथमेटिकली इसको हम कैलकुलेट करेंगे कि किसी बॉडी का सेंटर ऑफ मास कहाँ पर लाई करता है। तो आइए देखते हैं पहला सवाल हमारे पीडीएफ का। Define centre of mass. Show that the center of mass of the two particle system of equal mass lies in the center of the line joining them. Show करिए कि सेंटर ऑफ मास जो होता है बिल्कुल बीचों बीच में होता है, किसका? इक्वल पार्टिकल सिस्टम का, मतलब दो पार्टिकल जिनके मास इक्वल है। चलिए पहले मैं नॉर्मली आपको सेंटर ऑफ मास बता देता हूं। तो डेफिनेशन सेंटर ऑफ मास की, what is centre of mass? The centre of mass of a system of particle is a fixed point at which whole mass of the system may be supposed to be concentrated for describing its translatory motion. Yes, ऐसा पॉइंट किसी बॉडी का, the center of mass of a particle, the center of mass of a system of particle is a fixed point. ये एक फिक्स पॉइंट होता है जिस पर पूरे मास को हम कंसंट्रेटेड मान सकते हैं। याद रखिएगा, मान सकते हैं, ठीक ना।
हाँ
और इसकी वजह से हम पूरी बॉडी के ट्रांसलेटरी मोशन को डिस्क्राइब कर देते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए यदि आपके पास ये कोई बल्क बॉडी है, ये देखिए, यदि आपके पास में ये एक बल्क बॉडी है, बड़ी सी बॉडी है, एक बड़ा सा पत्थर है, ओके, इसमें बहुत सारे पार्टिकल यदा कदा बिखरे हुए हैं, बट इसका सेंटर ऑफ मास आपने मान लिया कि इस पॉइंट पे इसका सेंटर ऑफ मास है। तो इस पूरी बॉडी की मोशन को स्टडी करने के लिए आप ये समझ सकते हो कि इस पॉइंट की मोशन आप स्टडी कर लो। यस, मतलब पूरी बॉडी की मोशन को स्टडी ना करके आप इस पॉइंट के मोशन को स्टडी कर लो। और अगर ये बॉडी का मोशन इस पॉइंट के मोशन से आप समझ सकते हैं कि उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। So this point is called centre of mass. Yes, When external force is applies, applied to the system, this point move in the same way as a single particle of mass equal to the system would move acted upon by some same external force. मतलब ये कोई बड़ी बॉडी है, इस पर आप कोई फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है ना, इस पर आप कोई फोर्स लगा रहे हैं, तो इस बॉडी के फोर्स लगाने से, एफ फोर्स लगाने से किस पर, इस बॉडी पर जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो यही रिजल्ट आपको ये सेंटर ऑफ मास देगा जब आप उस पर सेम फोर्स लगाएँगे।
बॉडी पर।
क्लियर है? मतलब एक तरीके से यदि आपके पास कोई बॉडी है और उस पर कोई आप फोर्स लगा रहे हैं, फोर्स से एक्ट कर रहे हैं, तो same result you will have if you consider centre of mass and applying the same force on it.
हाँ सर।
मतलब बॉडी के मोशन को ना पढ़ के आप सेंटर ऑफ मास के मोशन को पढ़ लेंगे तो आपके सामने वही रिजल्ट आ जाएँगे।
हाँ।
ठीक है, सो ये कहलाती है सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन।
यस।
क्लियर है बेटा? यस। अब हम पढ़ रहे हैं centre of mass of a two particle system. दो पार्टिकल सिस्टम का सेंटर ऑफ मास, दो पार्टिकल सिस्टम का सेंटर ऑफ मास हमको कैसे स्टडी करना है। देखिए आपके पास में मैं दो पार्टिकल दे देता हूँ, एक टू डायमेंशन सिस्टम है या थ्री डायमेंशन सिस्टम है। यहाँ पे फिलहाल टू डायमेंशन लिया हुआ है, तो ये आपके पास में टू डायमेंशन सिस्टम है बेटा। Okay, First particle है हैविंग मास एम वन और इसकी पोजीशन है बेटा x one comma y one, और दूसरा पार्टिकल सिस्टम है बेटा, अ, M two, two particle system, position is x two y two.
Yes sir.
बेटा ओरिजिन ओ के रिस्पेक्ट में पहले वाले पार्टिकल की जो पोजीशन है that is R one vector, और दूसरे वाले पार्टिकल की जो पोजीशन है that is R two vector. थोड़ा दूर हो गया ये। जो दूसरा वाला पार्टिकल है बेटा उसकी जो पोजीशन है that is R two vector. Yes, this is R two vector. Okay, अब इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन पे कहीं ना कहीं इनका सेंटर ऑफ मास मिलेगा।
Yes sir.
ये है अपने पास सपोज सेंटर ऑफ मास, इसको हम बोलेंगे R C M, centre of mass. ये सपोज ये वेक्टर है, इसको जो सेंटर ऑफ मास का वेक्टर मिल रहा है। Yes, this is R C M, ये है आर सी एम वेक्टर, ठीक ना। सेंटर ऑफ मास का वेक्टर मिल रहा है, सेंटर ऑफ मास का वेक्टर मिल रहा है हमारे पास।
हाँ सर।
तो ये मैंने आपको दिखाया है, ये मेरे पास आपके सामने सेंटर ऑफ मास का वेक्टर दिया गया है।
हम्म। तो सेंटर ऑफ़ मास का वेक्टर दो पॉइंट हमारे पास है, मास m1 मास m2 और सेंटर ऑफ़ मास का वेक्टर। तो देखिए लिखा हुआ है consider the system of two particle p1 and p2 having mass m1 m2 दोनों के वेक्टर r1 m r2 हैं। तो सेंटर ऑफ़ मास का जो वेक्टर गिवन होगा आपको कैसे आप देंगे उसको देखिए कैसे लिखेंगे। आप लिखेंगे r centre of mass, small r लेने कैपिटल आर लेने कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मैंने यहाँ पे स्मॉल are ले रखा है तो मैं क्या लिखूँगा, r centre of mass equals to m one r one plus m two r two upon m one plus m two. बोलिए श्योर, क्लियर हुआ आपको कि नहीं हुआ?
हाँ सर।
आर वन वेक्टर क्या है बेटा? एम वन पॉइंट का position vector, R two vector क्या है बेटा?
एम वन हाँ sir.
एम टू पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, और एम वन एम टू दोनों के मास है। इन केस बेटा अगर आप यहाँ पे कोऑर्डिनेट इसको एक्स कॉमा वाई ले लेते हो, क्या ले लेते हो? एक्स कॉमा वाई, तो आप जानते हो मैंने आपको वेक्टर पढ़ा रखा है। आर वन वेक्टर क्या होगा बेटा? X one i cap plus y one j cap.
X one I plus Y J
R two vector क्या होगा बेटा? X two i cap plus y two j cap.
X two I plus Y cap
R vector equal to हो जाएगा x i cap plus y j cap.
X I.
तो बेटा ये मैं कह रहा था कि आर वन वेक्टर के पोजीशन वेक्टर, are to के पोजीशन वेक्टर और आर के पोजीशन वेक्टर हमने लिख लिए हैं। ये हमारा फॉर्म बन चुका है वेक्टर फॉर्म में। अब यदि हम वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं तो आर की वैल्यू मैंने क्या डाली यहाँ पे, x i cap plus y j cap. M one r one means m one into x one i cap plus y one j cap plus m two multiply by x two i cap plus y two j cap divided by बेटा m one plus m two. Clear? यदि इसको मैं ब्रेक कर दूं बेटा तो x i cap plus y j cap m one x one plus m sorry m one x one i cap. Clear हो रहा है बेटा? M one x one i cap plus m one y one j cap plus m two x two i cap plus m two y two j cap whole divided by m one plus m two. अब यदि मैं x i cap plus y j cap, यदि मैं आई कैप आई कैप को कलेक्ट कर लूँ तो m one x one plus m two x two i cap plus m one y one plus m two y two j cap whole divided by m one plus m two. Okay, चलिए और ज़्यादा इसको सिंप्लीफाई करता हूँ। X i cap plus y j cap equals to m one x one plus m two x two divided by m one plus m two i cap plus m one y one plus m two y two divided by m one plus m two into j cap. Comparison करिए बेटा, देखिए x की वैल्यू ये मिल रही है और y की वैल्यू हमको ये मिल रही है। सो सेंटर ऑफ मास का x coordinate क्या बनेगा बेटा? M one x one plus m two x two upon m one plus m two. बोलो क्लियर हुआ? और सेंटर ऑफ मास का y coordinate क्या बनेगा बेटा? M one y one plus m two y two divided by m one plus m two. ठीक है बेटा। और बेटा ये x आ गया, ये y आ गया। थ्री डी में अगर z आ जाएगा तो z centre of mass equals to भी बन जाएगा m one z one plus m two z two upon m one plus m two. Okay, तो ये हमारे सेंटर ऑफ मास के x coordinate, centre of mass के y coordinate और सेंटर ऑफ मास के z coordinate मैंने आपको बता दिए। ये देखिए, ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट कहलाते हैं। This is x coordinate and this is y coordinate. Clear है बेटा? ओके, अब देखिए यहाँ पर भी हमने देखा जनरल पॉइंट है, दो मास अलग-अलग थे। अभी पहला केस आपने देखा जिसमें m1 और m2 अलग-अलग थे, दोनों इक्वल नहीं थे। तो ये था हमारा केस नंबर फर्स्ट जिसमें हमारे पास m1 is not equal to m2। अब यदि हम केस सेकंड में ऐसे टू पार्टिकल सिस्टम का मास निकालना चाहते हैं जिनके दोनों के मास इक्वल हैं, m1 और m2 दोनों ही इक्वल हैं। सो से m1 equal to m2 equal to some mass m। तो देखिए क्या होगा, अभी मैंने आपको बताया था कि वेक्टर r इक्वल्स टू क्या था बेटा, vector r equals to m one r one plus m two r two divided by m one plus m two.
पापा टैब नहीं दूँगे।
बताइए श्योर, बताया था कि नहीं बताया था फर्स्ट सिस्टम में? मतलब आर वन आर टू इनकी पोजीशन वेक्टर थे, तो m one r one plus m two r two upon m one plus m two, ये मैंने आपको इसका फॉर्मूला बताया था वेक्टर आर का। अब भी मैं स्पेशल केस बोल रहा हूँ बेटा कि अगर दोनों एम वन एम टू दोनों इक्वल हैं, मतलब एम वन और एम टू दोनों के मास इक्वल हैं and this is equals to m. मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, वो जो एक्सरसाइज करने वाला डंबल देखा आपने, हाँ, उसका जितना मास यहाँ रहता है उतना मास यहाँ रहता है। अब इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ आएगा? एग्जैक्टली बीच में, बिल्कुल बिल्कुल बीचों बीच में। क्यों आएगा देखिए, सो यहाँ पे भी vector r equals to M one की जगह में भी M R one vector, M two की जगह में एम आर टू वेक्टर, और एम प्लस एम कितना हो गया बेटा? टू एम हो गया। सो यहाँ से आर वेक्टर मैंने एम कॉमन ले लिया बेटा, तो क्या बन गया? R one vector plus R two vector divided by two M, और मैंने एम से एम को क्या कर दिया? कैंसिल। सो आंसर आ गया R one plus R two by two, मतलब exactly midway. Okay, so R centre of mass का जो पोजीशन वेक्टर निकलेगा बेटा, वो बिल्कुल दोनों के पोजीशन वेक्टर के हाफ वे में निकलेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? क्लियर बेटा? यस। और यदि इसको मैं ज्योमेट्रिकली, अ, फॉर्म में निकालूँगा, वही x one y one put करके, तो क्या आ जाएगा देखिए, अभी आपने देखा था एक्स इक्वल टू कितना आ रहा था, x centre of mass equal to कितना आ रहा था, M one x one plus M two x two upon M one plus M two. Clear? तो दोनों इक्वल हैं, so since M one equal to M two है, इक्वल टू एम ले लेता हूं मैं, तो यहाँ पे आएगा x centre of mass equal to M x one plus M x two upon नीचे क्या हो जाएगा M plus M, M common bracket में x one plus x two and नीचे बच जाएगा टू एम, एम से एम काट दीजिए, तो क्या बन गया x centre of mass equals to x one plus x two upon two. Clear बेटा? इसी तरीके से सेंटर ऑफ मास का y coordinate, y centre of mass equal to y one plus y two by two. So ये सेंटर ऑफ मास के हमारे दोनों कोऑर्डिनेट बन चुके हैं, एक एक्स कोऑर्डिनेट और एक वाई कोऑर्डिनेट। क्लियर है श्योर? <clears throat> चलिए, तो फर्स्ट कंसेप्ट हमने यहाँ पे कवर कर लिया है जो है सेंटर ऑफ मास का। अभी तक हमने देखा बच्चों की दो पार्टिकल सिस्टम का सेंटर ऑफ मास किस तरीके से आप निकालते हैं। अब हम एन पार्टिकल सिस्टम के सेंटर ऑफ मास की बात करते हैं, तो हेडिंग बनाएँगे फॉर एन पार्टिकल सिस्टम। तो जैसे टू पार्टिकल सिस्टम तो उसी को, उसी को एक्सटेंड करके हम एन पार्टिकल सिस्टम ले लेंगे। कैसे करना है देखिए, यहाँ पे ये मेरे पास एक थ्री डी ज्योमेट्री है, एक ब्लॉक है मेरे पास थ्री डी में, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये थ्री डायमेंशनल जेड एक्सिस है। सपोज मेरे पास एक बड़ा सा ब्लॉक है ये, ओके, सो ये पॉइंट है जिसका मास है एम वन, दूसरा पॉइंट जिसका mass M two, M three, likewise dot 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 dot, बहुत सारे पॉइंट है एम एन। तो डेफिनेटली है कि इनके कुछ ना कुछ वेक्टर भी जनरेट होंगे।
पहले वाले का वेक्टर जो होगा suppose it is R one, दूसरे वाले का वेक्टर होगा आर टू, तीसरे वाले का वेक्टर होगा आर थ्री और लास्ट एन वाले का वेक्टर होगा कितना? R N. Yes, R N, हाँ एम एन उसका मास है बेटा, आर एन उसका वेक्टर है, ठीक ना। तो यदि आप इनके इनके एक सेंटर ऑफ मास की बात करेंगे तो आप लिखेंगे R centre of mass in vector form equals to M one R one plus M two R two plus M three R three. Likewise last क्या होगा बेटा? M N R N whole divided by M one plus M two plus dot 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 up to कितना हो जाएगा ये? एम एन, ठीक है ना। अब मैं आपको एक नई चीज सिखा रहा हूं बेटा, सिग्मा नोटेशन में लिखने की आदत। इस सिग्मा नोटेशन में कैसे लिखते हैं? जब कोई चीज बेटा बार बार ऐड होती है, मतलब कोई वेरिएबल, जैसे यहाँ पे मास एक वेरिएबल है और यहाँ पे रेडियस एक वेरिएबल है, सॉरी डिस्टेंस, मतलब डिस्टेंस वेक्टर एक वेरिएबल है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कह लो या position vector, position vector is the right name. तो बेटा इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको हम कैसे लिखेंगे इस चीज को? इसको हम लिखेंगे सिग्मा, वेरिएबल यहाँ पे कौन है बेटा? दो हैं, एक m है और एक r है। तो m I R I, मतलब m is the variable, I की वैल्यू कहाँ से चेंज हो रही है बेटा? वन से लेके n तक। सो m की वैल्यू पहली वैल्यू वन, r की पहली पहली value one, M one R one खुलेगा, फिर एम टू are to खुलेगा। So I can write here sigma notation I travelling from one to N divided by sigma I की वैल्यू अगेन वन से लेके एन, एन ये क्या बन जाएगा अपने पास में? एम आई। क्लियर है? एम मतलब मास वेरिएबल, ठीक है ना, एम मतलब मास वेरिएबल। अब ये तो ठीक है, ऊपर वाली बात तो ठीक है क्योंकि ऊपर वाले बदल रहे हैं। So R centre of mass equals to sigma I equals to one to N M I R I whole divided by, बेटा सिग्मा एम आई का मतलब क्या होगा? सिग्मा एम आई यानी कि सारे मासेस का sum, M one M two M three dot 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 M N. इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा? Capital M. Yes, this is the mass of the complete body. बेटा कंप्लीट बॉडी का जो मास होता है इसको फिजिक्स में क्या बोला जाता है? Capital M. तो इसको हमें कैपिटल एम करने में यहाँ पे कोई अड़चन नहीं है। तो ये आ गया हमारा कैपिटल एम, ठीक है ना, ये हमारा आ गया कैपिटल एम। तो सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला हमारे पास क्या बन जाएगा बेटा? Sigma M I R I upon capital M. जब आप लोग बहुत बार इसको करते हो तो सिग्मा के नीचे आई इक्वल टू वन से एन नहीं लगाते हो आदतन, क्योंकि इतने बार यूज होता है कि आप लोग अब उसके यूज टू हो जाते हो। तो बच्चों हम लोग ज़्यादा जगह पर ऐसे ही लिखेंगे Sigma M I R I upon capital M. मतलब ये समझ लो कि बदल रहा है। और तो और जब हम ज़्यादा जल्दबाजी में लिखेंगे तो सिग्मा एम आर लिखेंगे, समझने वाले समझ जाएँगे कि मास भी बदल रहा है, रेडियस भी बदल रहा है, ठीक है ना, upon capital M. Clear? Clear बेटा? हम्म, तो चलिए अब हम बात करते हैं सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट की थ्री डी में, एन पार्टिकल सिस्टम के लिए। अभी आपने देखा कंप्लीट इसका पोजीशन वेक्टर, ओके, इसको यहाँ पे आर लगाना चाहिए मुझे, वेक्टर। अब देखिए यदि मैं x position of centre of mass की बात करूँ तो क्या बनेगा मेरे पास एन पार्टिकल सिस्टम के लिए, M one X one plus M two X two plus dot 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 M N X N whole divided by M one plus M two plus dot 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 two M N. Clear बेटा? So x centre of mass कितना बनेगा बच्चा, सिग्मा एम एक्स, मतलब मास भी बदल रहा है एक्स भी बदल रहा है, अपॉन कैपिटल एम। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब आप एम आई एक्स आई लगाओ या ना लगाओ उसका कोई विशेष फर्क नहीं है, समझ में आ गया ना? हम्म, क्योंकि जनता समझती है कि सिग्मा एम आई भी वही है और sigma M I X I का मतलब सिग्मा एम एक्स भी है। ये एक्स कोऑर्डिनेट हो गया बेटा। इस तरीके से Y coordinate centre of mass कितना निकलेगा बेटा, sigma small M small Y, M Y upon capital M, ठीक है ना। और जेड कोऑर्डिनेट क्या निकलेगा बेटा, सेंटर ऑफ मास का Z coordinate, Z centre of mass equal to sigma M small Z upon whole M, capital M, ठीक है ना, दिस इज कैपिटल। तो ये जेड कोऑर्डिनेट आ गया आपके पास सेंटर ऑफ मास का। क्लियर? चलिए, तो यहाँ तक हमने आपको बता दिया सेंटर ऑफ मास की एक तरीके से डेफिनेशन हमने आपको पूरी कर दी है। हम्म, तो गाइज ये था आज हमारी क्लास का सेंटर ऑफ मास का लेक्चर, जिसमें हमने आपको इनिशियली एन पार्टिकल सिस्टम के सेंटर ऑफ मास के लिए बताया। Thank you so much for being with us.